जान आया कि अदिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग मिल जान नहीं आपाए अदिकमास की अमावस्या जब अदिकमास पून हो और सावन का मद्यभाद समझ लेना जरा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोग हो किड़नी लीवर जेसा रोग हो सरीर मैस्वार एसी सोगया गुटने डाक्टर ने पदिया पदलना पड़ेंगे कमर तुख रही हो तकलीप कैसी भी तकलीप कैसी भी जिन्दगी का दुख हो कैसा विकश्ट हो समझना उसको जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उतसे जादा तुख तम्यंति और राजनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप दस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की गाल भाद भी बाबा ने कर्पा कर दी अब समझीएगा जिसके पत्रत प्री सक्ता चलीगी अजी बएभव चले बिया राज चले गया प्राई ने सब कुछ थोड़ा के रख लिया सरीर भी बेकार है सरीर बीकार है सड़र रहा अब उसके ध्यान के पत्मी दम्यंती ने कहा, पत्मी कह रही है, पत्मी दम्यंती कह रही है, शिव की अराधना करते हैं दोनों चलूंगे, और रमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर की अराधन का इक नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलका स्परण अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जम जम के बोलो जड़ा एक लोटा जलका पर सावन के महिने में दो लोटा जलका घर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो दवल दवल कब मंजीर दवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिंदकी के सुप डवल कर देगा पता ही है खड़ाए पता नहीं चले और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले दो हाथ में कलशो और शिवका मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव मादेओं को धार चड़ाए दो याज तो तमयंती और नल ने नियब बना गिया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गए निकलते निकलते इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते सावन के 15 दिन इदर रे गए 15 दिन उदर रे गए बीच में मलमास फसा था इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का दिन आ गया और इधर सावन लग रहा था इधर हमावस्या पढ़ गए और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पप्पिस लग रहा हो उस दिन 33 को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुन लगाटा चालो कर देते हैं पूरा पुन है अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची चाते हो को वरदन कोन कोन जाता है जाते हो आप लोग अभ रखिये तो वह आपर अमावस्या पूनीमा को लोग भंडारा चलाते हैं चलाते के चलाते हैं आप लोग तो यहीं वर्टे हो ना कई-कई अमावस्या पुन pleasलीमा को भंडारा क्यो चलाते उसका तार्ण तौनि시는 कथा सुन रखी कि पूणिमा को बंड़ रखरों आमावस्या के दिन कोई संकर का भगता गया, कोई शिवका उपासा का गया, ऊघरदानी का भगता है, कोई नरायन का भगता गया, उसको कुछ खिला दो, उसका मूझ जुटा करे दो, आखिर ठारन क्या बड़े घरों में ब्रह्मन कुली मंत्या कर जाना अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं विराम का दिन होता है, आपको कथा में भी पहले कहा, महमान तुमारी यहां रहते हैं, जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं, महमान जिस दिन जाते हैं, दो सो पांचो रुपे बच्चों को दे जाते हैं, अधिक मास का विराम का दिन, और सावन का वापिस मत्य का प्र सब उस दिन लुटाते हैं संपदा देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवान पर चड़ जाता है तो जिन्दगी का सारब नारपा पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है कि पुष्पश्यू महा पुराना की कथा बाची है पहले उसमें कनेर के फूल का विजर्शन कराया तो यह रोड के जादातर लोग यह कनेर का जो फूल है ना रोड के बीच में लगा जखेंगे इसको जानवर भी निखाता पशू महाँ पक्षी महाँ निकाता जेहरी लाजत कनेर का पीला पुष्प भूल बस। आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे। उनको भूल नहीं मिले। शिप जी को समध्पित करने के लिए कोई पुष्प नहीं मिला। इनको अंदाजा नहीं है, कि आज अज दीकमास का भी राम है। आज तूसरे दिन सावंत का बापिस मिलन है, इनको नहीं ग्याद था कि तेतिस कोटी देउथ अपना भंडात उठाने के लिए तैतिस कोटी देउथ, भूलगा है। हम से लोग कर रहे थे, गुरुजी, आपने सीहोर की जो कवड़े अतर रखी, वो 16 अगस्त को रखी, जिस दिन अधिक मास का विराम है, और दूसरे दिन बापिस सामन चालू है, कम से कम संडे को रखना था, रविवार को रखना था, तो लोग जादा आते, बहुशते, हमने क हमें लोगों से मतलब नहीं, हमें संजोक से मतलब है, जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा, करियर का खूल चड़ेगा, उस दिन बाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा, या किसी को नहीं माल हो, उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे, और उन भुलवश्च अनायास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ दया अब उनको पुष्प ना मिला ना मिलने पर इनोंने देखा मारगर से जाते जाते इस पुष्प पर ना पक्षी बेट रहा है ना पशू बेट रहा है ना इसको कोई खा रहा है नोई चांद रहा, पुष्प रेखा, कनेर का कुष्प संभु था चीना और उठा कर, उस्तक सभु åt वयन देव द्वेदियो महादेव को समरुपीद दिyan, समर्पित करा हुगा पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुन्दरी वाली चदह पर जाकर टिक गया तब अशुक सुन्दरी ने देवा दिए जो महरे उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिल करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिये सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ सरीर काला बड़ा सरी लोग से गर ने धन लिया था वह पापिस राजने न फिन फिरसक भाडर अपर की दिवान हो गया तो अब किसमे है इन्य वुले कि इतार देव अधिए उन्य महादेव ली न जाता कोई दर से तुम्हारे खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे में भी खड़ा हूँ नंगी बारे पर सारे दुनिया के लोग करें ते में पुरी की कथाप करते हो बड़ी विशेश होगी उसमें क्या विशेश है हम तरे एक एक शक्त को सुनना तुम्हें जिंदगे में किसी के आगे हाथ खेलाने की जरुवत नहीं पड़ीगी अगर तुमने संकर के बताए इन सुन्दर भावों को अगर अपने जीवन में उतार रहे सोला अगस्त को अमवस्या बड़े अधिक मास की विराम दिवस दूसरे दिन वापिस सावन का संजोग रहेगा उस दिने एक कनेर का पुष्ट दो लोटा जल बाबा को समर्दिक करने का प्रयास्क और जो आसब हो वस्योर मेरे कोवेर बंडारे की कावड बने आना तो तुमारा भी बंडार को प्रबंडारी बंडारी की कावड कोई सरत नहीं है हमारा घुत아니 अंगर बहले भी कहें कर्जे में अगरдо डूब गया हो कितना भी कोई पैसा लेकर बगग्या हो रोब हो घरैट तक्लीक में एक बार गुबर्बंडारी की कावड़ का इसमरण करना बले, वो तस मिलो मीटर के पर उसका इसमरण जब करें, कभी योग लगी तो गुबर्बंडारी की कावड़ सुबर नो बजे सीवन नती से हमारे उसी और मेनती है सीवन मा उसके चुरहाय से चालू हो आप अपने नगर में रहे कर एक प्रयास जरूर करना दनेर का पुष्पगर मिल जाए, यहां लगता है, अरे बोलो तो जम्हें, लगता है, प्रयास करना है, और एक निवेदान और करूंगा मैं, अगर आप जो सिकार कर लेंगे, तो अच्छी बात है, हम तो इतना जरूर कहें के, अगर कोई के प्रक्ष पर अगर कनेर का पीला फुल उस समय पर रहे, तो वो अपने आस पास वालों को भी दे देना, कि यह फूल ले जाकर संकर्टिको चड़ा तो आजा मवस्या कर दिन है, और सावन मस्या, अगर किसी किया बाबा की प्रपाओ, अगर आपको प्रेस्त